तो दोस्तों आज ट्वेंटी फिफ्थ मई 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के ऊपर जिसका आज क्वार्टर फोर का रिजल्ट आउट हुआ और बहुत सारे ऐसे कंपनी भी है जो कि कल यानी 26 तारीख को अपना क्वार्टर फोर का रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। तो यहाँ पे जो सारी कंपनी मैं आपको रिकमेंड करूँगा, कल जैसे ही बाजार ओपन होगा शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे आपका कड़ी नज़र होना चाहिए ये सारी कंपनी की शेयर के ऊपर, क्योंकि इसके अंदर या तो आपको बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगा या तो आपको बहुत ज़्यादा गिरावट देखने का चांस है। अब चलिए दोस्तों बिना किसी टाइम वेस्ट किए एक एक करके मैं आपको कंपनी का नाम, साथ में ये सारी कंपनी कैसा परफॉर्म किया क्वार्टर फोर में आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एक PSU company Bharat dynamic limited, defence sector का दिग्गज कंपनी, लास्ट एक साल पे काफ़ी बढ़िया रिटर्न कमा के दिया शेयर होल्डर को, चौंतीस परसेंट का रिटर्न। दोस्तों कोई पीएसयू कंपनी की stock के लिए बहुत बड़ी बात होता है, क्योंकि अक्सर हमने देखा पीएसयू कंपनी की शेयर में कोई बहुत बड़ा रिटर्न देखने को नहीं मिलता इन जनरल। तो आज बेसिकली सुबह से सब ठीक ठीक ठाक चल रहा था, मार्केट क्लोज होने के बस कुछ मिनटों पहले ही एक्चुअली कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ और उसके बाद आप देख सकते हो शेयर सीधा सीधा एक हज़ार बिरासी रुपये से एकदम क्रैश होकर क्लोजिंग दिया नौ सौ अट्ठानबे रुपये। तो करीब करीब देखा जाए नब्बे रुपये की यहाँ पे गिरावट देखने को मिला। अब चलिए देख लेते हैं कि क्या हुआ है कंपनी का परफॉर्मेंस क्वार्टर फोर में, जिस वजह से आज हमें एकदम से आ, मतलब इंटरडे पे ही उसका इंपैक्ट देखने को मिल गया। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग क्वार्टर का रिजल्ट है जो कि आपके सामने मैंने ओपन किया। बेसिकली हम यहाँ पे ईयर ऑन ईयर साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर को कंपेयर करेंगे। सबसे पहले लास्ट ईयर मार्च 22 में कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था एक हज़ार तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए, जो कि इस बार एक्चुअली गिरावट हुआ, मतलब ईयरली कंपनी का परफॉर्मेंस खराब हुआ। अब समझ सकते हो एक हज़ार तीन सौ इक्यासी करोड़ से गिर के सात सौ अट्ठानबे करोड़ पे पहुंच चुका है प्रेजेंट क्वार्टर पे। बट अच्छी बात यह भी है कि कंपनी का परफॉर्मेंस जो एकदम से ड्रॉप देखने को मिला था, इवन क्वार्टर थ्री में यानी दिसंबर 22 में गिरते गिरते चार सौ बासठ करोड़ पे पहुंच गया। वहां से दोस्तों काफ़ी बढ़िया बाउंस बैक हमें देखने को मिल गया, मतलब क्वार्टरली कंपनी का टोटल इनकम काफ़ी बढ़िया हुआ, उसके साथ साथ ईयरली थोड़ा गिरावट हुआ और मार्जिन भी सेम टू सेम देखने को मिला। जैसे कि लास्ट ईयर पे मार्जिन था 29%, ड्रॉप हुआ है 23% ईयरली, ठीक सेम टू सेम क्वार्टरली भी इंप्रूवमेंट हुआ, 19% से बढ़ के 23% हो चुका है। तो आप समझ सकते हो कंपनी का नेट प्रॉफिट ही कुछ इस तरह का होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा ही हुआ। लास्ट ईयर पे कंपनी का नेट प्रॉफिट था दो सौ चौंसठ करोड़ रुपए, जो कि इस बार ईयरली गिरावट हुआ, एक सौ तिरपन करोड़ पे पहुंच चुका है। ठीक सेम टू सेम दोस्तों जैसे कि हमने देखा टोटल इनकम के अंदर भी इंक्रीज हुआ था, क्वार्टरली बात करें तो यहाँ पे भी same to same quarterly increase देखने को मिला। नेट प्रॉफिट के अंदर चौरासी करोड़ से बढ़ के एक सौ तिरपन करोड़ पे पहुंच चुका है। अब देखिए मार्केट कैसा लेगा इस रिजल्ट को, वो मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। अब देखिए कंपनी का रिजल्ट मुझे तो एक न्यूट्रल टाइप का लगा, मतलब इतना ज़्यादा क्रैश होने का ज़रूरत नहीं था क्योंकि लास्ट ईयर पे मामला कुछ अलग था, इस बार मामला कुछ अलग है। बट क्वार्टरली कंपनी परफॉर्मेंस अच्छा किया तो मोस्ट प्रॉब्ली देखिए शेयर के अंदर कल रिकवर भी हो सकते हैं, क्योंकि आज ऑलरेडी जितना करेक्शन होना था, प्रॉफिट बुकिंग होना था, ऑलरेडी हो चुका है। तो दोस्तों इस बारे में आपका क्या विचार है कमेंट करके जरूर बताना। नेक्स्ट हम बात करेंगे जिस रिजल्ट के लिए आप इतना ज़्यादा वेट कर रहे थे। मैं आपको कल भी बोला था कि कंपनी का रिजल्ट आउट होने के बाद मैं आपको शेयर कर दूंगा। IEX Indian energy exchange limited basically इस कंपनी के जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा उम्मीद था, क्योंकि कंपनी का जो मार्केट शेयर गिर रहा था और इस बार अगर हम बात करें क्वार्टर फोर में जो कंपनी का बिजनेस अपडेट आ रहा था उसके अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा ही परफॉर्मेंस होने वाला था। तो फिलहाल अगर हम बात करें, यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट ईयर पे कंपनी का जो टोटल इनकम का नंबर था 112 करोड़ रुपए, जो कि इस बार सेम टू सेम ड्रॉप हुआ 107 करोड़ रुपए। बट हाँ, क्वार्टरली बात करें यहाँ पे थोड़ा इंक्रीज भी हुआ, 100 करोड़ से बढ़ के 107 करोड़ पे पहुंच चुका है। बाकी बात करें मार्जिन का, मार्जिन के अंदर दोस्तों बेसिकली कंपनी बहुत बढ़िया ग्रोथ मेंटेन किया, मतलब पचासी परसेंट का मार्जिन था लास्ट ईयर पे, लास्ट क्वार्टर में था तिरासी परसेंट, इस बार सीधा सीधा बढ़ के हो चुका है एटी सेवन परसेंट, सतासी परसेंट, मतलब ईयर ऑन ईयर बेस पे भी यहाँ पे हमें ग्रो किया और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी ग्रोथ देखने को मिला। तो जिस वजह से कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो देखिए ध्यान से देखना, total income year on year base पे ड्रॉप हुआ था, राइट। अब क्योंकि मार्जिन के अंदर हमें इंक्रीज देखने को मिला, जिस वजह से जो नेट प्रॉफिट है वो एकदम सेम है, 88 करोड़ लास्ट ईयर भी था मार्च 22 में, और इस बार यानी क्वार्टर फोर में मार्च 23 में 88 करोड़ ही है। और अच्छी बात यह है कि कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो क्वार्टरली इंक्रीज हुआ और इसका भी रिजल्ट दोस्तों जो कि मार्केट आवर्स में आ गया था, और जिस वजह से हमने देखा कि इसका जो इंपैक्ट है नेगेटिव नहीं बल्कि पॉजिटिवली देखने को मिला, क्योंकि कंपनी का एक तो मार्जिन इंक्रीज हुआ, नेट प्रॉफिट ईयरली जो ड्रॉप हो रहा था वो कहीं ना कहीं एक पॉज हो चुका है और उसके साथ साथ क्वार्टरली भी इंप्रूवमेंट देखने को मिला। आई एक्स का रिजल्ट आई थिंक इस बार काफ़ी ठीक ठाक है। हाँ, इसको आप बहुत अच्छा यानी एक्स्ट्राऑर्डिनरी तो नहीं बोल सकते ऑफकोर्स, क्योंकि उतना ज़्यादा ग्रोथ भी देखने को नहीं मिला, फिर भी मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको भी बीट किया। यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको भी कुछ परसेंट तक यहाँ पे बीट कर लिया, तो जिस वजह से उसका इंपैक्ट जो है, मतलब क्योंकि ड्यूरिंग मार्केट में आ गया था रिजल्ट, तो यहाँ पे शेयर के अंदर थोड़ा बहुत हमें पॉजिटिव में ही क्लोजिंग देखने को मिला। बट फिलहाल मार्केट आज थोड़ा वॉलेटाइल भी था, थोड़ा करेक्शन भी हुआ था शुरू में, तो जिस वजह से शुरू शुरू में थोड़ा बहुत गिरावट भी देखने को मिला था आई की शेयर के अंदर। फिलहाल दोस्तों हम बात करेंगे नेक्स्ट कंपनी IRFC। तो IRFC की शेयर आप समझ सकते हो कि शुरू में एकदम फर्स्ट टाइम में पूरा फ्लैट चल रहा था, मार्जिनल ट्रेड हो रहा था, ना पॉजिटिव ना नेगेटिव। उसके बाद जैसे ही साढ़े बारह बजे के आसपास कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ, एकदम से क्रैश देखने को मिला शेयर के अंदर, सीधा सीधा साढ़े पाँच परसेंट डाउन होकर शेयर क्लोजिंग दिया। अच्छा, शुरू में आपको बता के रखना चाहता हूँ, इस बार कंपनी डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया सत्तर पैसे का, ध्यान से सुनना, सत्तर पैसे का, सत्तर रुपये नहीं, सत्तर पैसे का डिविडेंड कंपनी दिया है अपनी शेयर होल्डर के। लास्ट टाइम भी हमने देखा था टोटल अस्सी रुपये का, सॉरी अस्सी पैसे का डिविडेंड दिया था अपने शेयर होल्डर के लिए। तो चलिए देख लेते हैं इस बार कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा हुआ। तो जैसे कि आप देख सकते हो मार्च 22 मतलब इस लास्ट ईयर पे कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था पाँच हज़ार नौ सौ बत्तीस करोड़ रुपए, जो कि इस बार ग्रो किया लगभग छः हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ पे पहुंच चुका है। Even quarter on quarter base पे भी थोड़ा बहुत हमें मतलब वही मार्जिनल थोड़ा बहुत यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला। बाकी बात करें देखिए यहाँ पे मार्जिन तो देखिए कंपनी एन बी यहाँ पे बेसिकली पी एस यू कंपनी है, वो भी एन बी एफ सी सेक्टर का, जिस वजह से एकदम हंड्रेड परसेंट मार्जिन रखता है कंपनी। बट इस बार नेट प्रॉफिट के अंदर एक्चुअली जो गिरावट हुआ है दोस्तों, उसके पीछे का वजह ये है क्योंकि ये एक जैसे कि आपको मालूम है फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है, कोई भी रेलवेज की कंपनी मतलब चाहे आप इरकॉन को पकड़ ले, आर वी एन एल को पकड़ ले या राइट्स को पकड़ ले, उसको अगर पैसा चाहिए तो कहाँ से पैसा लेगा? आईआरएफसी के पास से लेगा, तो कंपनी को इसके ऊपर बेस करके इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो इस बार इंटरेस्ट जो है कंपनी ज़्यादा पे किया। लास्ट ईयर पे कितना पे किया था? चार हज़ार तीन सौ तिरपन करोड़ का। इस बार कितना पे किया? चार हज़ार आठ सौ पचानबे करोड़ का। तो कंपनी का मार्जिन मार्जिन ऑलमोस्ट सेम है, टोटल इनकम के अंदर इंक्रीज हुआ, उसके बावजूद भी जिस वजह से कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है उसमें ड्रॉप देखने को मिला। तो अब सम, समझ आ गया कि क्यों यहाँ पे गिरावट हुआ और शेयर के अंदर क्यों गिरावट हुआ। लास्ट ईयर पे कंपनी का नेट प्रॉफिट था चौदह सौ बिरानबे करोड़ रुपये, इस बार गिर के तेरह सौ अट्ठाईस करोड़ पे पहुंच चुका है। खास करके क्वार्टरली गिरावट और भी ज़्यादा हमें देखने को मिला, एक हज़ार छः सौ तैंतीस करोड़ से सीधा सीधा तेरह सौ अट्ठाईस करोड़ पे पहुंच चुका है। उसके साथ साथ कुछ खास हमें अट्रैक्टिव डिविडेंड भी देखने को नहीं मिला। अब बात करेंगे कहाँ तक गिर सकता है, तो देखिए मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे तीस रुपये के आसपास ही रुक जाने का सबसे ज़्यादा <coughs> सॉरी चांस है। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो उसका जो एक से डेढ़ साल पहले कंपनी का आईपीओ लॉन्च हुआ था, इशू प्राइस था छब्बीस रुपये के आसपास जाने का चांस है। फिलहाल मुझे नहीं लगता कि इतना ज़्यादा इस बार गिरेगा, तीस रुपये के आसपास यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट है। अब दोस्तों हम बात करेंगे कुछ ऐसे कंपनी का शेयर जो कि कल यानी छब्बीस तारीख को अपना रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। तो हो सके तो थोड़ा नोट डाउन कर लेना और सबको मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। कल जैसे ही ये सारी कंपनी का रिजल्ट आउट हो जाएगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। बाकी दोस्तों वीडियो में कुछ अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके भी जरूर इनकरेज करना। तो सबसे पहले कंपनी का नाम है भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, ये भी पीएसयू कंपनी आज की डेट पे दो परसेंट ऊपर जाके शेयर क्लोजिंग दिया। लास्ट एक साल पे काफ़ी बढ़िया रिटर्न दिया, बासठ परसेंट का रिटर्न एक पीएसयू सेक्टर की कंपनी के लिए बहुत बड़ी बात होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें एक स्मॉल कैप कंपनी बट अच्छी कंपनी है, फंडामेंटल काफ़ी strong company easy trip planner, इसका भी कल यानी छब्बीस तारीख को रिजल्ट आउट होगा। जब भी रिजल्ट आउट आउट हो जाएगा ऐसे ही एक वीडियो में मैं आपको तुरंत शेयर कर दूंगा। नेक्स्ट शेयर दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट share, मार्केट को हिलाने की यहाँ पे आप बोल सकते हो पूरा क्षमता रखता है क्योंकि ये निफ्टी का शेयर है, महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड। इस बार खास करके ऑटो सेक्टर का नंबर काफ़ी बेहतरीन आ रहा है, चाहे हम टाटा मोटर्स की बात करें, बजाज ऑटो की बात करें या हम बात करें अशोक लेलैंड का, तो कंपनी का रिजल्ट अच्छा आ रहा है। तो इस बार महिंद्रा एंड महिंद्रा का रिजल्ट दोस्तों अच्छा आने का ही चांस है, ऐसा मैं नहीं एनालिस्ट बोल रहा। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके ऊपर तो भैया कल इंडिविजुअल वीडियो आएगा और मैं रिक्वेस्ट करूंगा सबको खास करके मदरसन सुमी की शेयर होल्डर के लिए चैनल को फॉलो जरूर करना दोस्तों, और कल जैसे वीडियो आएगा तुरंत मैं आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। कल संवर्धना मदरसन सुमी का रिजल्ट आउट होगा तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होना चाहिए। और लास्ट एंड फाइनल शेयर हमारे लिस्ट में इन्फोएज नौकरी का, तो इसका भी अपडेट मैं आपको कल दे दूंगा। बाकी दोस्तों कोई डाउट है कमेंट थ्रू कमेंट के थ्रू पूछ लेना। फिलहाल वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।